Welcome back after the break. So अब <clears throat> कहानी को आगे बढ़ाता हूं और थोड़ा लॉजिक्स का बात करूंगा मैं, ठीक है, क्योंकि मेरा मानना है कि लॉजिक्स क्लियर हो जाएगा फिर सम तो खाली एक, अ, बोलते हैं ना इजी इजी पीजी चीज है, आराम से हो जाएगा। प्रॉब्लम लॉजिक्स के साथ होता है। आओ लॉजिक्स को क्लियर करते हैं, क्या बोलते हैं, चलो। सो अब अगर मैं तुम लोग को बोलता हूं कि you are a call holder, you are a call holder, call holder, call का मतलब राइट टू बाय, सोच समझ के जवाब देना, कोई घाई नहीं है। एंड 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 हुआ क्या है पता है क्या, प्राइस इंक्रीज हो गया है, there is a increase in price. बोलो ये आपके लिए पॉजिटिव न्यूज है या नेगेटिव न्यूज है? सोच समझ के जवाब देना, कोई घाई नहीं। You are a call holder and price increase हो गया है, बोलो पॉजिटिव न्यूज या negative news? Very good, can I say it is a favourable news या पॉजिटिव न्यूज? ठीक है। सपोज आप कॉल होल्डर हो and there is a decrease in price, positive news या negative news? You are a call holder and there is a decrease in price, it is a negative news. बस मैं बोला ना, ये देखो तुम लोग का कॉन्सेप्ट्स तुम लोग ने ले डाउन कर दिया है, अब टेंशन ही नहीं है। Suppose you are a call writer and there is a increase in price, तो क्या होगा? अब मजा आएगा। सपोज आप कॉल राइटर हो, आपने कॉल राइट किया है, आप लोगों को बेच रहे हो ऑप्शंस, ले तू ऑप्शन ले, तू ऑप्शन ले, आपके पास ऑब्लिगेशन है, और कॉल मतलब सामने वाले का राइट टू बाय और प्राइस मार्केट बढ़ गया तो उसके लिए तो सही हो गया, बट कॉल राइटर के लिए क्या हो गया? Negative and decrease in price positive. Clear, एकदम क्लियर है, मस्त एकदम डन। फिर suppose you are a put writer, अब मैं थोड़ा जानबूझ के आप लोग के साथ खेलूंगा। If I am a put writer and price increase हो गया तो क्या होगा? अब आएगा मजा। <laughs> You are a put writer and price increase हो गया, लॉजिकली सोचना पड़ेगा, ऐसे ही आंसर नहीं आएगा। वीना कभी बोलती है नेगेटिव, फिर कभी बोलती है पॉजिटिव। वाह, बोलो। पुट राइटर का प्राइस इंक्रीज हो गया तो क्या होगा? सुनो इधर, सुनो सुनो सुनो। पुट का मतलब क्या होता है? पुट का मतलब होता है राइट टू सेल, ठीक है। अगर राइट टू सेल है मतलब जो पुट होल्डर है ना, जो पुट होल्डर, उसको चाहिए मार्क प्राइस डिक्रीज हो, क्योंकि उसने तो फ्रीज कर लिया है प्राइस। अब जब ये डिक्रीज होगा, उसके पास तो राइट टू सेल है, तो वो इतने में खरीद के ज्यादा में बेच सकता है। उसके पास तो right to sell higher amount वाला फ्रीज्ड है, तो वो चाहता है प्राइस गिरे, समझ रहे हो? तो अगर पुट होल्डर के लिए प्राइस गिरेगा तो it is positive, and put holder के लिए प्राइस बढ़ेगा तो इट इज नेगेटिव। अब यहाँ पे इसका ऑपोजिट होगा पुट राइटर के साथ। तो यहाँ पे क्या हो रहा है? इंक्रीज इन प्राइस। तो यहाँ पे जब पुट होल्डर के लिए प्राइस इंक्रीज होने वाला है तो नेगेटिव है, तो कहना इससे इसके लिए क्या होगा? पॉजिटिव। समझे क्या? ये हो जाएगा नेगेटिव। चलो अब लास्ट मुझे बता दो, पुट होल्डर के लिए, आरती तेरे को समझ में आ गया बेटा? तुम लोग सब लोगों को समझ में आ गया? कॉल होल्डर कॉल राइटर अलग है, पुट होल्डर पुट राइटर अलग है। पुट होल्डर के लिए इंक्रीज इन प्राइस हुआ तो पॉजिटिव या नेगेटिव? पुट होल्डर के लिए अपन ने पुट खरीदा है तो अपन तो चाहते हैं मार्केट गिरे, बट मार्केट बढ़ गया तो अपने लिए क्या हो गया? करेक्ट, आरती जी भी समझ गई है, वेरी गुड, करेक्ट। अपने लिए ये हो गया नेगेटिव और ये हो गया पॉजिटिव। अगर ये लॉजिक्स क्लियर है ना, मैं बोलता हूँ सम सॉल्व करने का ही जरूरत नहीं है आपको। End of the day sums होने क्या वाला है, ये लॉजिक के ऊपर ही ऐड जो भी है आपको पॉजिटिव नेगेटिव बताना है। ये आपका लॉजिक्स क्लियर है ना, कोई आपको हाथ भी नहीं लगा सकता। कॉपी कर लो, कॉपी कर लो, logics of option, rules of option, rules या fundas of option, please copy. समझ गए ना? Please copy.
डन। चलो और एक रूल बताता हूं, और एक रूल या जिसको अपन बोलेंगे फंडा। समझो आपके पास, अ, कॉल ऑप्शन है, समझो आपके पास कॉल ऑप्शन है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या आपके पास राइट टू बाय है, इसका मतलब आपके पास राइट टू बाय है। अब समझो exercise price is less than market price, EP मतलब एक्सरसाइज प्राइस, हाँ भाई, ईपी मतलब एक्सरसाइज प्राइस, एक्सरसाइज प्राइस मतलब जिसपे आपने फ्रीज किया है, एमपी मतलब जो मार्केट में अभी करंट प्राइस चल रहा है। आपको मुझे जवाब देना है यहाँ पे, आपको मुझे यहाँ पे जवाब देना है कि आप एक्सरसाइज करेंगे या नहीं करेंगे, मतलब बेसिकली आपको प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, बता दो, प्रॉफिट या लॉस, गेन या लॉस। यहाँ पे आपको गेन होगा या लॉस होगा। आपने कॉल ऑप्शन लिया है मतलब राइट टू बाय आपके पास, और exercise is price is less than the market price, आपको गेन होगा या लॉस होगा, सोच समझ के, कोई गाई नहीं।
क्या बात है यार, सब लोग का करेक्ट आंसर आ रहा है यार, चैंपियन लोग है यार मेरे सामने, चैंपियन लोग बैठे। The answer is gain, the answer is gain या प्रॉफिट। क्यों? क्योंकि मेरा एक्सरसाइज प्राइस कम है, मतलब से फॉर एग्जांपल मेरा एक्सरसाइज प्राइस है 700 और मार्केट का प्राइस है से 850, तो I have a right to buy at exercise price. मैंने तो वो एक्सरसाइज प्राइस को फ्रीज किया हुआ है, तो मेरा right to buy exercise price 700 पे है, तो उस पर मैं बाय कर लूंगा। मार्केट चल रहा है 850 पे, उस पर मैं सेल कर लूंगा। डिफरेंस मेरा प्रॉफिट। <coughs> ए समझी गुरु। और अभी इधर मैं अगर उल्टा लिखूं तो, इधर मैं अगर उल्टा लिखूं तो, चलो अभी तुम लोग यार क्या बोलूं मैं, चलो डन, ठीक है। अगर वाइसे वर्सा हुआ, अगर वाइसे वर्सा हुआ, यानी समझो पुट ऑप्शन है, मतलब आपके पास है right to sell if exercise price is बोलो less than the market price, क्या होगा? लॉस होगा। क्यों? क्योंकि मेरा एक्सरसाइज प्राइस 700 पे है, मतलब मेरे पास उस पे राइट टू सेल है, वो राइट टू सेल 700 पे है, मार्केट में मिल रहा है 850 पे, तो मैं बेचूंगा क्यों 700 पे जब मार्केट में लोग 850 पे बेच रहे तो, तो लॉस हो गया, गेन हो गया। छापो छापो। अगर ये सब फंडास क्लियर है ना तो सम्स की भी जरूरत ना पड़े आदमी को। Please copy.
चलो now we are going to come to a new concept called as, new concept तो नहीं, बेसिक क्रिएशन मस्त हो गया, शाबाश। चलो अब और एक इसी से कनेक्ट कर रहा हूं मैं चीजों को। देखो ये बनाने का मेरा होल रीजन था क्योंकि मेरे को नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इजी रखना है, तो अब मैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट एकदम इजी कर दूंगा। क्यों? क्योंकि मेरा ये बेस कॉन्सेप्ट क्लियर है। आओ क्या है वो concept of in the money, at the money, out of the money option. हाँ, मार्केट प्राइस शेयर का एक्सरसाइज प्राइस तेरा 700, मार्केट प्राइस शेयर का 850, वैसे करके सोच, परफेक्ट। शेयर का ही, शेयर का ही, समझ रहे हो ना? करेक्ट, एकदम करेक्ट। मार्केट प्राइस शेयर का और एक्सरसाइज प्राइस तेरे ऑप्शन का, तेरा एक्सरसाइज प्राइस है 700, मार्केट प्राइस ऑफ शेयर 850 गया, तो जो डिफरेंस है वो प्रीमियम में रिफ्लेक्ट होगा। अब यहाँ पे तूने कॉल ऑप्शन लिया है तो तेरे पास राइट टू बाय है साढ़े सात सौ, राइट टू बाय है 700 का, मार्केट प्राइस हो गया 850, 150 you are able to gain, वैसा डन। ओके, अब मेरा आता है नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जिसका नाम है concept of in the money. अब ये मेरे लिए बहुत इजी हो गया है कराना क्योंकि मैंने आप लोग को ये पढ़ा दिया है। कैसे आओ बताता हूं। In the money, at the money, out of the money, out of the money option. जी हाँ, तो आओ मैं आपको बताता हूं। अगर आपका ये देखो यहां पे, यहां पे, यहां पे अभी आप लोग ने जैसे किया था कि समझो मैं आप एग्जांपल ले रहा हूं कॉल ऑप्शन का ही, कॉल ऑप्शन का ही मैं एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है। और, अ, से exercise price is less than the market price, तो बोलो क्या होने वाला है आपको, क्या होने वाला है, गेन या लॉस? गेन या लॉस? गेन होने वाला है। आप लोग ने बोला, आप लोग ने जवाब दे दिया है भाई, आप लोग ने जवाब दे दिया ऑलरेडी लास्ट टाइम ही। गेन होने वाला है, इसको कहते हैं in the money option. In the money option, in the money option मतलब समझो एक्सरसाइज प्राइस है रुपीज सेवन हंड्रेड, मार्केट प्राइस चल रहा है रुपीज सेवन ट्वेंटी फाइव, तो आपके पास तो राइट टू बाय है सेवन हंड्रेड पे, आपके पास तो राइट टू बाय है 700 पे, बराबर कि नहीं? तो आप राइट टू बाय कर लोगे 700 पे, आप 725 पे बेच दोगे, आपके लिए तो गेन हो गया, गेन हो गया मतलब वो क्या हो गया, in the money option, in the money option. आप मेरे को बताओ एट द मनी क्या होगा? अब आप मुझे बताओगे एट द मनी क्या होगा, फिर आप ही मुझे बताओगे आउट ऑफ द मनी क्या होगा। <laughs> देखा कॉन्सेप्ट अब मैं नहीं बता रहा हूं, अब आप लोग बता रहे हो। क्या बात है, क्या लेवल आ गया है तुम लोग का यार, ऑसम। बोलो बोलो, चल चल, करेक्ट। अगर एक्सरसाइज प्राइस और मार्केट प्राइस 700 पे ही है तो it is at the money, otherwise it is out of the money. Perfect. So, अब मैं एक टेबल बना रहा हूं, कॉल ऑप्शन का एक टेबल बना रहा हूं। Exercise price less than market price, exercise price equal to market price, exercise price greater than market price. Hmm, gain, break even, loss. जब ये गेन होता है it is called as in the money, this is called as at the money, this is called as out of the money option. ए समझे गिरू, छापो, ठीक है, ठीक है। अब पुट ऑप्शन का मैं बनाऊंगा या आप बनाओगे? ये टेबल पुट ऑप्शन का मैं बनाऊंगा या आप बनाओगे? गुड, डेफिनेटली आप बनाओगे। स्टार्ट एवरीबॉडी, पहले ये बना लो, सॉरी हाँ पहले ये लिख लो, फिर कॉल ऑप्शन का बनाओ, फिर पुट ऑप्शन का बनाओ। स्टार्ट, कम ऑन।
चलो सब लोग को क्लियर है? In the money, out of the money, at the money. तो पुट ऑप्शन में एग्जैक्टली इसका वाइस वर्सा हो जाएगा, वाइस वर्सा। सो मेरे पास ऑप्शन है कि मैं इसको कॉपी करके सीधा पेस्ट कर सकता हूं, बराबर है, एकदम बराबर है सर। ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा पुट ऑप्शन। गच्चा एवरीबॉडी, गच्चा, ओके। चलो अब खाली यहां पे मेरे को एक साइन चेंज करना है, that's it, that's it, am I right? <laughs> Great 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 great, सही है। इधर तक सब लोग ने बना लिया खुद से, समझी गुडू एवरीबॉडी। चलो अब एक लास्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर चलेंगे, फिर बाद में आज concept wise will be almost done, फिर सम्स कर लेंगे एंड काम हो जाएगा तमाम। चलो, and that is called as the concept of intrinsic value and time value of money. Concept of intrinsic value and time value of money. Intrinsic value and time value. अब ध्यान से सुनना, लॉजिकली थोड़ा जवाब देना, फिर मैं तुम लोग को कॉन्सेप्ट खींच के वो एग्जाम्पल से ही intrinsic value and time value समझा दूंगा, ठीक है? सिर्फ जवाब देना तुम लोग।
ठीक है, ध्यान से सुनना guys, concept of intrinsic value and time value है। Now oh my god, Padma sarcasmly बोल रही है मेरे को तू ऐसा, ठीक है ठीक है। सो सी हियर, अगर मेरा एक्सरसाइज प्राइस नहीं, इजी है, डोंट वरी, अगर मेरा एक्सरसाइज प्राइस है से रुपीज फोर्टी फाइव, ठीक है, एंड मार्केट प्राइस है से रुपीज फिफ्टी, एंड सपोज ये है मेरा कॉल ऑप्शन, तो आइडियली तुम्हारे हिसाब से इसका प्रीमियम कितना होना चाहिए, सोच समझ के, आइडियली लॉजिकली इसका प्रीमियम कितना होना चाहिए। ये अभी का आज का स्टेटस है इसका कि एक्सरसाइज प्राइस है 45, मतलब you have a right to buy at 45, but इसी शेयर का मार्केट प्राइस चल रहा है 50, क्या प्रीमियम होना चाहिए आपके हिसाब से, लॉजिकली क्या प्रीमियम होना चाहिए, सोच समझ के जवाब दो। Um, can I से 5 रुपीज होना चाहिए? यस, तुम लोग सब लोग करेक्ट हो। क्यों 5 रुपीज होना चाहिए? क्योंकि भाई बराबर है ना, अभी आज की तारीख में एक्सरसाइज प्राइस है 45, अपन लोग राइट टू बाय 45 पे करेंगे, सेल कर सकते हैं 50 पे, 5 रुपए का प्रीमियम। अभी तो भाई ये तो मार्केट अभी जस्ट चालू हुआ है और उसमें ये सिनारियो, तो सीधा तो आप प्रॉफिट कमाना चालू नहीं करोगे, बराबर। सो आइडियली इसका प्रीमियम कितना होना चाहिए, rupees 5। This idealistic premium is called as the intrinsic value in premium. Intrinsic value in premium. Hold on, hold on, hold on, hold on, बता रहा हूं, बता रहा हूं, ठीक है, ओके ओके। दूसरा ऑप्शन समझो, दूसरा ऑप्शन समझो, आपका एक्सरसाइज प्राइस है रुपीज 48, आपका मार्केट प्राइस है रुपीज 50, एंड अरे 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 चंदन छूट गया यहाँ पे, चंदन छूट गया। चंदन ये देख, यहाँ देख, ध्यान दे, ध्यान दे भाई, मैंने क्या बताया है, पूरा गेम प्रीमियम पे होता है। अभी तूने सपोज एक्सरसाइज प्राइस फ्रीज किया 45 पे, एक्सरसाइज प्राइस फ्रीज किया, तूने एक्सरसाइज प्राइस 45 पे फ्रीज किया और मार्केट चल रहा है 50 पे, तो राइट टू बाय 50, 45 पे तेरे पास, तू बेच सकता है उसको 50 पे, 5 रुपए का प्रॉफिट कमा सकता है, बराबर है। अब प्रॉफिट कब कमाएगा, जब मार्केट आगे बढ़ेगा। ये मैं बोल रहा हूं जस्ट मार्केट स्टार्ट ही हो रहा है, तो उसके पहले अगर ये सिनारियो है तो मार्केट भी तो कमाने के लिए बैठा है ना, तो सामने वाला जो ऑप्शन सेलर है वो अपने से कितना प्रीमियम लेगा, 5 रुपए का लॉजिकल प्रीमियम लेगा, 5 रुपए का लॉजिकल प्रीमियम लेगा। क्यों? क्योंकि अदरवाइज तो कोई भी आर्बिट्रेज कर लेगा ना।
तो यहाँ पे ये मेरा लॉजिकल प्रीमियम कितना बैठता है, पांच रुपए का, कि भाई 45 का है, 50 में आज उसको बेच सकता हूं, बट पांच रुपए का वो आपसे प्रीमियम ले लेगा तो उतना लेवल लेवल पे आ जाएगा। अब जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाते जाएगा वैसे वैसे मेरा प्रीमियम बढ़ते जाएगा, उतना मेरा प्रॉफिट बढ़ते जाएगा, but logical premium first hand मेरा पांच रुपया आएगा। समझा क्या चंदन? तो इसको बोलते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू, प्रीमियम का इंट्रिंसिक वैल्यू कि भाई पांच रुपया तो होना ही चाहिए। अगर एक्सरसाइज प्राइस 45 है, मार्केट प्राइस 50 है, तो पांच रुपया तो प्रीमियम होना ही चाहिए। फिर बाद में जैसे जैसे मार्केट ऊपर नीचे होते जाएगा प्रीमियम चेंज होगा और उतना मैं गेन करते जाऊंगा, बट सीधा मैं गेन से तो नहीं स्टार्ट करूंगा, ये तो बीच का प्रीमियम तो मेरा उतना एग्जैक्ट मैच हो रहा है। अभी क्लियर? ठीक है, समझा। अब एक्सरसाइज प्राइस है 48 और मार्केट प्राइस है 50, कितना प्रीमियम होना चाहिए? कितना प्रीमियम होना चाहिए? मैं पूछ रहा हूं आपको कितना प्रीमियम होना चाहिए? Yes, the answer is two rupees. The answer is two rupees. Premium होना चाहिए टू रुपीज, बट ऐसा होता नहीं है। लाइफ इतना रोजी डोजी, लाइफ इतना लवी डवी होता नहीं है, समझ रहे हो? जो बाहर से दिखता है वो होता नहीं है। जैसे सोशल मीडिया, सोशल मीडिया पे आप देखोगे तो सब कुछ कितना सुहावना लगेगा, ऐसा लगेगा कि लाइफ सबका कितना अच्छा है, बट पीछे तो कुछ और ही होता है। बीटीएस बिहाइंड द सीन्स तो कुछ और ही होता है। वैसे ही ये प्रीमियम का सिनारियो है। आइडियली प्रीमियम होना चाहिए था दो रुपया, एक्सरसाइज प्राइस 48, मार्केट प्राइस 50, प्रीमियम दो रुपया, बट ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। प्रीमियम होता है रुपीज सिक्स, समझे? तो इसमें ये जो रुपीज सिक्स है, इसमें से जो रुपीज टू जो आइडियली लॉजिकली बनता है उसको कहते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू इन प्रीमियम। और जो चार रुपया है उसको कहते हैं एक्स्ट्रा, वो है टाइम वैल्यू। आपको तीन महीने का एक्सपायरी दिया है ना, तीन महीने का एक्सपायरी, एक महीने का, दो महीने का एक्सपायरी, तो जितना दूर एक्सपायरी उतना ज्यादा टाइम वैल्यू, उतना प्रीमियम ज्यादा होता है। जी हाँ, क्योंकि आपके पास ज्यादा स्कोप है ना अर्न करने का, ज्यादा स्कोप है मार्केट का वॉलेटिलिटी देखने का, तो ये जो ऑप्शन सेलर है वो भी होशियार है, समझे? तुम ऑप्शन बायर हो, तुमको लग रहा है तुम ही होशियार हो, वो भी तो पैसा कमाने को बैठा है इधर। इसको कहते हैं टाइम वैल्यू इन प्रीमियम। ए समझ गए?
All that glitters is not gold. Very true Pari, सही बात है। अबे समझे क्या? हम्म, थर्ड पे आते हैं, थर्ड पे, थर्ड पॉइंट पे, थर्ड पॉइंट पे आते हैं। एक्सरसाइज प्राइस है रुपीज फिफ्टी, मार्केट प्राइस है रुपीज फिफ्टी, क्या कुछ प्रीमियम चार्ज होना चाहिए क्या? लॉजिकली, लॉजिकली कुछ मार्केट, कुछ प्रीमियम होना चाहिए क्या? एक्सरसाइज प्राइस है फिफ्टी, मार्केट प्राइस है फिफ्टी, लॉजिकली कुछ भी प्रीमियम चार्ज होना चाहिए क्या? The answer is no. Premium होना चाहिए zero. But, but, but social media, social media पे जो दिखता है वो होता है क्या? नहीं, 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 नहीं। प्रीमियम है rupees four. So in this scenario intrinsic value कितना हुआ? इंट्रिंसिक वैल्यू हुआ जीरो। पूरा का पूरा जो वो ले रहा है टाइम वैल्यू का ले रहा है। जी हाँ, समझ गए? चलो, एनी डाउट्स एनीबॉडी? क्लियर है सब लोग को? सपोज और एक एक्सट्रीम सिचुएशन लेके क्लोज करते हैं इसको। एक्सरसाइज प्राइस है मेरा और मार्केट प्राइस है, एक्सरसाइज प्राइस है फिफ्टी टू का, मार्केट प्राइस, और ये सब कॉल ऑप्शन ही चल रहा है भाई, पहले ही बोल चुका हूँ मैं। एक्सरसाइज प्राइस है फिफ्टी टू का, मार्केट प्राइस है फिफ्टी टू का, आइडियली तो प्रीमियम होना ही नहीं चाहिए, बट प्रीमियम है रुपीज फाइव का, ये पूरा का पूरा आ जाएगा जो है, this will be based on time value of money या टाइम वैल्यू का ही प्रीमियम है, इंट्रिंसिक का कुछ भी नहीं है, इंट्रिंसिक का कुछ भी नहीं है। अभी क्लियर? अभी क्लियर? अभी क्लियर? अभी क्लियर? चलो फटाफट everybody write it out, please copy. Veena copy कर। और कहाँ पे रह गई थी तू, क्यों लेट ज्वाइन किया तूने ब्रेक के बाद? चलो कॉपी करो, अभी बता दूँगा वापस से, कॉपी कर।
चलो गाइस डन, समझ में आ गया। अब इसमें कुछ एक दो लोगों को डाउट है, जो लोग लेट ज्वाइन हुए थे ब्रेक के बाद, तो उनको मैं समझा देता हूँ। सो वीना ध्यान देना एक बार। तो देख प्रीमियम जो होता है ना, प्रीमियम उसमें दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है इंट्रिंसिक वैल्यू, एक होता है टाइम वैल्यू। ठीक है, प्रीमियम जो होता है उसमें दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है इंट्रिंसिक वैल्यू, एक होता है टाइम वैल्यू। अब आइडियली, आइडियली एक आइडियल सिनेरियो सोच, एक्सरसाइज प्राइस है 45, मार्केट प्राइस है 50, कितना प्रीमियम होना चाहिए बोल, कितना प्रीमियम होना चाहिए? सो, अगर एक आइडियल सिचुएशन है और जस्ट अभी ट्रेड स्टार्ट हो ही रहा है, तो एक्सरसाइज प्राइस अगर 45 का है, मार्केट प्राइस 50 का है, तो सीधी सी बात है प्रीमियम 5 रुपीज का होना चाहिए, so that everybody is at par. भाई कोई एक्स्ट्रा प्रॉफिट भी नहीं कमा रहा है, प्रीमियम भी है इक्विवेलेंट टू मतलब मार्केट प्राइस के साथ मैच हो जाता है प्रीमियम पे करने के बाद। तो एकदम आइडियल सिचुएशन जो होता है ना उसको कहते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू इन प्रीमियम। तो वो जो प्रीमियम का पार्ट है ना वो तेरा इंट्रिंसिक वैल्यू है, वो जो प्रीमियम का पार्ट है वो तेरा इंट्रिंसिक वैल्यू है। समझा गया? अब यहाँ पे एक्सरसाइज प्राइस 48 है, मार्केट प्राइस 50 है, तो आइडियली तो तेरा प्रीमियम 2 होना चाहिए था, बट प्रीमियम 6 है, प्रीमियम 6 है। अगर प्रीमियम यहाँ पे 6 है तो 2 आइडियली जो होना चाहिए था वो इंट्रिंसिक वैल्यू है, बट बाकी का जो 4 का पार्ट है that is called as time value, that is called as time value. समझे क्या एवरीवन? अभी क्लियर? बोलो बोलो, tell tell. Totally agree with you Janvi, एकदम 100 टके की बात कही है तूने, सही बोला एकदम 100%। चलो अब इधर आ जाओ, इमोशनल हो जाओ उसके पहले। थर्ड, अगर मेरा ए बिना समझा क्या तेरे को, तेरे लिए करवा रहा हूँ मैं, जवाब तो दे। एक्सरसाइज प्राइस 50, मार्केट प्राइस 50, तो भाई आइडियली तो तेरे को कुछ प्रीमियम देना ही नहीं चाहिए, बट फिर भी तू 4 रुपए ले रहा है, किसका? टाइम वैल्यू का ले रहा है, टाइम वैल्यू का, समझे क्या? और फोर्थ, मीनल जी आपका डाउट यहाँ पे फोर्थ वाले पे था, एक्सरसाइज प्राइस 52, मार्केट प्राइस 50, मतलब मैं तो totally out of the money option पे हूँ, बट फिर भी प्रीमियम ले रहे हो, मतलब किस चीज का है वो? पूरा का पूरा टाइम वैल्यू है, intrinsic value 0, time value पूरा का पूरा 5। समझा क्या आ, मीनल जी? क्लियर है एवरीवन? समझ गुडू एवरीवन, समझ गुडू?
चल डन है, डन है, डन है, डन है, डन है। अब एक लास्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर आ रहे हैं, I mean एक सम के ऊपर आ रहे हैं, और फिर अपन लोग बोल देंगे एक दूसरे को आस्ताला विस्ता। ठीक है, छोटा सा सम है, लिख लो वो सम और उसको अपन लोग बोल देंगे, उसके बाद बोल देंगे आस्ताला विस्ता। आओ क्वेश्चन आइए देखो, शेयर्स ऑफ अडानी लिमिटेड, नहीं नहीं अभी इसमें पीवी फैक्टर वैक्टर कुछ नहीं लगेगा। आओ, shares of Adani Limited are selling at, uh, लेते हैं अपन selling at rupees 104। You are interested in buying a 3 month call option at premium of rupees 5 per option. फिर exercise price, exercise price equal to rupees 105. Six possible prices of share are as follows. Six possible prices per share are possible. Per share on expiration ही लिखते हैं अपन. On expiration are ranging from, are ranging from rupees 95 to rupees 120 with intervals of rupees 5.
चलो अब अपने को इसके जवाब देने हैं। First, what is your pay off as a call option holder on expiration? Draw the payoff for holder. नहीं, ठीक है, draw the payoff for holder, call holder. Third, what is the payoff as a option writer on expiration? And fourth, draw the payoff for call writer. देखा, मैंने बोला था ना लास्ट क्वेश्चन है तो टेंशन ही नहीं है। फरीन, लास्ट क्वेश्चन बोल के सब लोग खुश हो गए, बट नादानों को पता नहीं है कि क्या होने वाला है। चलो प्लीज कॉपी, छापो छापो जल्दी क्वेश्चन कॉपी करो, साथ में सॉल्व करेंगे। Come on everyone.
चलो अब मैं स्टार्ट करेंगे अपन सॉल्व करना है इसको, टाइम नहीं लगेगा, five minutes is maximum it will take, don't worry, ठीक है। चलो स्टार्ट करें। सबसे पहला क्या पूछा है, पे ऑफ। पे ऑफ बनाना है अपने को फॉर कॉल ऑप्शन होल्डर, ठीक है। सो फर्स्ट पार्ट से स्टार्ट करते हैं अपन, and that is pay off table for call option holder. Pay off table for call option holder, ठीक है। अब उसने देखो क्या बोला है अपना, देखो एक्सरसाइज प्राइस तो फिक्स्ड है, सो सॉरी, हाँ अपना जो एक्सरसाइज प्राइस है वो तो फिक्स्ड है। कितना एक्सरसाइज प्राइस, वो तो अपना फ्रीज्ड है, हंड्रेड एंड फाइव है, फ्रीज्ड है, सो सॉरी, हाँ मेरा एक्सरसाइज प्राइस तो फ्रीज्ड हंड्रेड एंड फाइव पे, तो मैं इधर लिख देता हूं, प्लीज पांच मिनट ध्यान देना गाइस प्लीज। तो मेरा एक्सरसाइज प्राइस तो फ्रीज्ड है मेरा, किस पे, वन जीरो फाइव पे। मार्केट प्राइस मेरे को वो लोग ने बोला है भाई अलग अलग हो रहा है, क्या कि you are interested in buying three month call option at a premium of rupees five पर ऑप्शन, जिसका एक्सरसाइज प्राइस है hundred and five, six possible share prices on expiry, और अज्यूम कर रहे हैं अपन लोग एक्सपायरी तक ये चला गया, तो कितना रेंजिंग फ्रॉम नाइंटी फाइव टू वन ट्वेंटी। सो मेरा मार्केट प्राइस नाइंटी फाइव भी हो सकता है, हंड्रेड भी हो सकता है, हंड्रेड एंड फाइव भी हो सकता है, हंड्रेड एंड टेन भी हो सकता है, हंड्रेड एंड फिफ्टीन भी हो सकता है, हंड्रेड एंड ट्वेंटी भी हो सकता है, राइट? समझ रहे हो क्या तुम लोग? तो ये अलग-अलग सिनारियोज में मेरा क्या पोजीशन होगा वो मेरे को उनको बताना है, वो मेरे को उनको बताना है। अभी ध्यान देना। चल, सो एक्सरसाइज प्राइस आ गया मेरा, ठीक है। अब मेरे को आप लोग बताओ कि प्रीमियम कितना है मेरा, पांच रुपए का प्रीमियम है हर केस में, पांच रुपए का प्रीमियम है मेरा हर सिचुएशन में, पांच रुपए का प्रीमियम है मेरा। सो इधर मैं लिखता हूं प्रीमियम, सो इधर मैं लिख रहा हूं प्रीमियम। ओके, अच्छा प्रीमियम कितना है? हर बार मेरा प्रीमियम तो पांच रुपया ही, पांच रुपया ही है, पांच रुपया ही है, पांच रुपया ही है, पांच रुपया ही है। अब लॉजिक चाहिए मुझे, तुम्हारा लॉजिक चाहिए, ठीक है। मेरा एक्सरसाइज प्राइस है 105, मेरा मार्केट प्राइस है 95। आप मुझे बताओ क्या मैं ये एक्सरसाइज करूंगा या नहीं करूंगा? सोच समझ के बताना। You are a call option holder, you are a call option holder. आपके पास राइट टू बाय एट 105, तो आप क्या 105 पे खरीदोगे और 95 पे बेचोगे क्या? The answer is never, कोई लॉजिक ही नहीं है। सो, आप क्या एक्शन लोगे? द, आप बोलोगे भाई मुझे कुछ करना ही नहीं है, मतलब ये लैप्स होने दोगे आप, समझ रहे हो क्या तुम लोग? You will not take any action, no action. Are you clear? Are you clear? समझे क्या? समझे क्या? सो, या तो आप इसको लैप्स होने दोगे या जिसको अपन बोलेंगे कि आप इसके ऊपर कोई भी एक्शन नहीं लोगे, नो एक्शन। समझ गए एवरीबॉडी? हाँ, पांच रुपए का तेरा लॉस, पांच रुपए का तेरा लॉस। कौन बोला ये? अ, प्रवीण त्रिपाठी बोला कि सर पांच रुपए का मेरा लॉस आ गया। एग्जैक्टली प्रवीण, एकदम सही बोला तू बेटा, तेरा पांच रुपए का क्या हो गया? लॉस हो गया। यहां पे तू बोल देगा, यहां पे अब अपने को प्रॉफिट और लॉस पे ऑफ टेबल पे वही तो बताना है, तो यहां पे अब अपन लोग लिखा देंगे लास्ट में, and that we will write as मेरा पे ऑफ कितना हुआ है, मेरा पे ऑफ कितना हुआ है। The pay off is five rupees का जो मेरा लॉस है या जो मैंने प्रीमियम पे किया है वो मेरा लॉस है। समझ गया? क्लियर है? ओके डन। नेक्स्ट सेकंड पे आते हैं। अगर मेरा एक्सरसाइज प्राइस है 105, मार्केट प्राइस है 100, प्रीमियम है 5, क्या मैं एक्सरसाइज करूंगा क्या? अगेन मेरा अगर एक्सरसाइज प्राइस मार्केट प्राइस से ज्यादा है, कॉल ऑप्शन में तो मेरे को एक्सरसाइज प्राइस कम चाहिए, यहां पे तो ज्यादा है, तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। Again it will lapse, again मेरे को 5 का नुकसान होगा। अब, अब, अब आइडियल सिचुएशन में प्रीमियम ऊपर नीचे होगा थोड़ा और मैं शायद कमा लूंगा, फिलहाल अपने पास वो इंफॉर्मेशन नहीं है, सो I will say कुछ नहीं कर पाएंगे। यहां पे उसके बाद 105, 105, अगेन कोई प्रॉफिट नहीं है, यहां पे भी लैप्स हो जाएगा, नो एक्शन, यहां पे भी मुझे 5 का नुकसान।
बट अब मेरे को फायदा होना स्टार्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब my exercise price is more than my market price, uh, is less than my market price. मतलब मेरे पास राइट टू बाय 105 पे, मार्केट चल रहा है 110 पे, तो कैन आई से वो डिफरेंस, कैन आई से मैं डिफरेंस पे कमा लूंगा एवरीबॉडी? करेक्ट। कैन आई से मैं डिफरेंस पे कमा लूंगा? सो कितने के डिफरेंस पे कमा लूंगा? 5 का मैं डिफरेंस पे कमा लूंगा। सो ये मेरा गेन होगा 5 का, प्रॉफ ये मेरा प्रीमियम तो लॉस है, सो इधर मेरा पे ऑफ हो जाएगा 0। समझ रहे हो? ओके, अगर ये 105 है, ये 115 है, मेरे पास राइट टू बाय 105 पे, राइट टू बाय 105 पे, मार्केट पहुंच गया 115 पे, तो मैं 105 पे बाय कर लूंगा, 115 पे सेल कर लूंगा, 10 रुपए का मेरे को गेन हो जाएगा, बराबर है। उसमें से 5 रुपया मैंने प्रीमियम दिया है, 5 का मेरा नेट गेन आ जाएगा। एंड लास्ट यहां पे वापस से gain, but this time the gain is of 15 rupees, 5 रुपया मैंने ऊपर दिया हुआ है, 10 रुपए का नेट पे ऑफ आ जाएगा। समझे क्या? ये कैसे आया 5, 10 माइनस 5, ये कैसे आया 10, 15 माइनस 5। ए समझे गुरु? अभी आपको इसमें इन the money का लॉजिक लगाओ, नॉर्मल लॉजिक लगाओ, जो भी लॉजिक लगाओ, क्या आपको ये पे ऑफ टेबल समझ में आया? क्लियर है? 5 रुपए का आपका प्रीमियम पहले केस में, अगर आपका मार्केट प्राइस लोअर है, एक्सरसाइज प्राइस हायर है, तो आपका राइट टू बाय हायर है, तो मैं 105 पे खरीद के 95 पे बेचूंगा तो लॉस ही होना है, मैं वो लॉस करूंगा ही नहीं। उससे अच्छा जो मेरा प्रीमियम गया वो प्रीमियम मेरा गया खड्डे में। 105, 100, 100 में, 105 में बाय करके 100 में बेच के और 5 रुपए का लॉस करूं और 5 रुपए का प्रीमियम दिया है, उससे अच्छा प्रीमियम गया खड्डे में, मेरे को एक्सरसाइज ही नहीं करना है, no action, lapse, no action, कुछ करना ही नहीं है मेरे को। यहां पे भी 105 का 105 हो रहा है तो भी कुछ होने तो नहीं वाला है, जीरो टू जीरो ही रहने वाला है। उससे अच्छा प्रीमियम गया, नो एक्शन, गया खड्डे में, एटलीस्ट मेरा ब्रोकरेज तो बचेगा, वरना एक्सरसाइज किया तो ब्रोकरेज भी जाएगा, नो लॉस प्रॉफिट पे भी और ब्रोकरेज क्यों जाने दूं, उससे अच्छा गया। समझे क्या एवरीवन? अभी क्लियर? हाँ सैफ, तो अब जब तेरा एक्सरसाइज प्राइस मार्केट प्राइस से कम होते जाएगा ना, at that point in time automatically तेरा प्रीमियम चेंज होते जाएगा। तो अभी अपन लोग अज्यूम कर रहे हैं एक परफेक्ट मार्केट है, परफेक्ट मार्केट है, then in that case suppose तेरा एक्सरसाइज प्राइस है 105, मार्केट प्राइस है 110, then in that case क्या हो जाएगा, तेरा जो, राइट टू बाय 105 पे है, तू 110 में उसको सेल करेगा, तो आइडियली तेरा प्रीमियम पांच रुपए का हो जाएगा। उसमें से तूने पांच रुपए ऑलरेडी पे किया हुआ है, तेरा net profit net loss zero. समझा? अभी फिलहाल मेरे पास प्रीमियम है नहीं, तो मैं उस हिसाब से ही अज्यूम करूंगा ना कि premium end of the day तो तेरा मार्केट प्राइस के बेसिस पे ही प्रीमियम मूव करता है ना सैफ भाई, बराबर है कि नहीं? तो अब तेरा सपोज एक्सरसाइज प्राइस है 105, तेरा मार्केट प्राइस मूव कर दिया 115 पे, तो तेरा जो प्रीमियम है वो बढ़ेगा। कितने से बढ़ेगा? तो एक्सरसाइज प्राइस तेरा राइट टू बाय 105 पे, तेरा मार्केट प्राइस है 115 पे, तो इन this case दस रुपया बढ़ गया है, <coughs> दस रुपए तू इन the money है, तो दस का तेरा वैल्यू बढ़ गया है, उसमें से पांच रुपया इस राइट को एक्सरसाइज करने के लिए तू दे चुका है, नेट दस में से पांच गया, कितना बचा? पांच का तेरा प्रॉफिट। समझा क्या सैफ? हाँ आगे तो लिख फरीन, फरी आगे तो लिख। Exercise only if EP is less than MP in case of a call option, जो अपन ऑलरेडी लिख चुके हैं, जो ऑलरेडी अपन लोग, जो अपन लोग ऑलरेडी पहले ही लिख चुके हैं कि if EP is less than MP तो गेन होगा, तो इन the money होगा। ए समझ गुड एवरीवन। ए एक सेकंड, ये टेबल समझ में आया? पे ऑफ टेबल समझ में आया सबको? अब इसका ड्राइंग बनाना है। क्या बोला है देखो, draw the pay off, draw करना है, जी हाँ ड्रॉ करना है, draw the pay off for call holder. अब सुनो ध्यान से सुनो कैसे पे ऑफ ड्रॉ करते हैं। So second, pay off graph, pay off graph for call holder, pay off graph for call holder. आओ देखते हैं। सो इधर मैं बनाता हूं मेरा नेट पे ऑफ और इधर मार्केट प्राइस। ध्यान से देखना, ये मेरा एमपी, एमपी मतलब मार्केट प्राइस, ठीक है। तो मेरा मार्केट प्राइस कहां से कहां पे जा रहा है? 95 से 120। सो सपोज 95, 100, 105, 110, 115 एंड 120, ठीक है।
अच्छा, फिर pay off, net pay off, net pay off किस पे बैठ गया? हम्म, तो मेरे पास अलग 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 नेट पे ऑफ आ रहे हैं, जीरो भी है, minus five, minus ten, plus five, plus ten, plus fifteen, कुछ भी हो सकता है फिर तो प्रॉफिट तो अनलिमिटेड ही है कॉल होल्डर के लिए, राइट। सो अब यहाँ पे मेरा 95 पे क्या हो रहा है, मेरे को पांच रुपए का लॉस, 105 पे पांच रुपए का, 100 पे पांच रुपए का लॉस, 105 पे पांच रुपए का लॉस, तो यहाँ पे तो मेरा पांच रुपए का लॉस ही चल रहा है। अब जैसे जैसे मेरा ये जो मार्केट प्राइस है वो 105 से बढ़ते जाएगा, कहना इससे उतना मेरा लॉस कम होते जाएगा, उतना मेरा लॉस कम होते जाएगा, कहना इससे फिर मेरा लॉस कम होते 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 इधर आ जाएगा, फिर 115 पे यहाँ पे और, फिर 120 पे और। That's how the whole system works. समझे क्या? सपोज अगर मैं इधर और एक चीज डाल देता हूं, सैफ के लिए मैं और एक चीज डालना चाहता हूं। सपोज एक्सरसाइज प्राइस तो मेरा फिक्स है 105 पे, सपोज यहां पे मैं डालता हूं मार्केट प्राइस 106, 105, मार्केट प्राइस 107, 105, मार्केट प्राइस 112। सपोज ये मैं डालता हूं तो क्या होगा? तो देखो क्या होगा, 105 में मेरे पास राइट टू बाय है, मार्केट चल रहा है 106 में, एक रुपए का गेन आ जाएगा मेरे को, बट मैंने प्रीमियम पे किया है पांच रुपए का भाई, तो मेरा नेट पे ऑफ कितना हो गया भाई? मेरा नेट पे ऑफ हो गया चार रुपए का नेगेटिव। समझा क्या? फिर यहाँ पे 105 का मेरे पास राइट टू बाय है, मैं 107 में बेच दूंगा, दो यहाँ पे पांच, मेरे को नेगेटिव थ्री आ जाएगा। अब ये जो नेट पे ऑफ है ना, ये मेरा ऑटोमेटिक प्रीमियम में एडजस्ट हो जाएगा, प्रीमियम में एडजस्ट हो जाएगा, टेंशन मत लेना। सो क्या हो जाएगा पता है क्या, मेरा इधर प्रीमियम पांच रुपए है, तब मेरा प्रीमियम है ना एक रुपए का आ जाएगा, तो ऑटोमेटिकली मैं एक रुपए में बेच दूंगा। सो जैसे ही मेरा मार्केट प्राइस 106 आएगा ना, मेरा प्रीमियम है ना एक रुपए का हो जाएगा। मैंने पांच रुपए में खरीदा था, एक रुपए का प्रीमियम हो जाएगा, ऑटोमेटिकली मैं एक में बेच दूंगा, नेट चार का निगेटिव दिख जाएगा वो। समझा? अगर ये 105 है right to buy, market price 112, तो ये मेरा सेवन, उसमें से मैंने प्रीमियम दिया है पांच का, ये मेरा दो का प्रॉफिट। अब ये चाहिए तो यहाँ पे प्लॉट करते जाओ, तुम लोग का पूरा का पूरा ये pay off graph for call holder बन जाएगा।
समझे क्या एवरीवन? सर क्या ये ग्राफ एग्जाम में आता है क्या? मुझे नहीं पता, मैं नहीं बताऊंगा, नहीं आता है। और उससे अपने को क्या लेना देना है, अपने को तो सब चीजें करनी है ना प्रॉपरली, वैसा है। अब सपोज ये लेवल पे सैफ, तू ये लेवल पे सपोज तेरा मार्केट प्राइस है 106, तो 106 पे क्या हो रहा है तेरे को 4 का लॉस हो रहा है, तू इधर देख, तो 106 पे है तेरा, ये इधर आएगा, तू इधर आएगा, देख समझा क्या सैफू? सपोज 107 होता है तो तेरा भी 3 का लॉस हो जाएगा, तू इधर आ जाएगा, वैसा। गॉट इट एवरीवन? अब छापो तो समझेगा। <clears throat> और धनंजय क्या पूछ रहे हैं समझाने मेरे को। डन गाइस, समझा? अब इसका थर्ड एंड फोर्थ पार्ट करना है। नहीं, खाली अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए, एग्जाम में नहीं आता ये पे ऑफ ग्राफ, अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए।
समझा नहीं क्या बोली आरती? गेन तेरा एक रुपए का हुआ गेन यहाँ पे, पर प्रीमियम ज्यादा है ना। सो आइडियली ये, ये सिचुएशन में आइडियली तेरा प्रीमियम एक रुपया होना चाहिए था, पर पांच रुपया है, मतलब कहना है तेरे प्रीमियम में इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ टाइम वैल्यू भी है, तो तेरे को वो भी रिकवर करना पड़ेगा, तब जाके तेरा नेट पे ऑफ पॉजिटिव में आएगा। हम्म, समझी? हाँ, नहीं बट मैं वही बोल रहा हूँ ना, ये तेरा, इसीलिए मैंने तेरे को प्रीमियम में पहले ही क्या बता दिया, इसीलिए तेरे को प्रीमियम में मैंने बोला ना दो चीज होती है, intrinsic value and time value. तो ये जो तेरा प्रीमियम है उसमें इंट्रिंसिक वैल्यू एक रुपया ही है, बराबर बोल रही है तू, बट इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ टाइम वैल्यू है, वो भी तो रिकवर करना पड़ेगा। चलो मैंने इंट्रिंसिक वैल्यू रिकवर कर लिया, गेन आ गया मेरा, बट बाकी का टाइम वैल्यू भी रिकवर करना पड़ेगा, नहीं किया तो लॉस, अदरवाइज प्रॉफिट। अभी देख यहाँ पे मैंने टाइम वैल्यू और इंट्रिंसिक वैल्यू दोनों रिकवर कर लिया, प्रॉफिट आ गया। यही गेम है वो टाइम वैल्यू का जो प्रीमियम में एक्स्ट्रा चार्ज किया जाता है। चलो डन। अब आप प्लीज दो मिनट वापस देना मेरे को, क्योंकि मैं थर्ड पार्ट कर रहा हूं। हाँ ऑब्वियसली ना फ्यूचर्स बाद में करेंगे, ऑप्शंस के बाद फ्यूचर्स करेंगे। क्यों, क्या हुआ? Third, what is the pay off as a option writer on expiration? Option writer के नजर से पे ऑफ टेबल बनाते हैं अभी। Pay off table for option writer, for call option writer जिसने अपने को बेचा है। एकदम सिंपल होगा ये भी, बराबर है। सी इसमें भी सेम मार्केट प्राइस 95, 100, 95, 100, अरे 100, 105, 110, 115, 120, बहुत सारे स्कोप है।
सो मेरा एक्सरसाइज प्राइस तो बहुत क्लियर है, मेरा एक ही रहने वाला है। फिर मार्केट प्राइस प्रीमियम मेरा मेरे को पता ही है, तो ईपी 105 वो तो वही रहने वाला है भाई, कुछ भी हो जाए। हाँ अरविंद करेक्ट। ओ अरविंद मेरे भाई, मैं अभी भी बोल रहा हूं तेरे को, गेम प्रीमियम का होगा, बट यहाँ पे प्रीमियम अपना फ्रीज्ड है, प्रीमियम तेरा फ्रीज्ड है, तो इसके लिए यहाँ पे शायद वो थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा। बट because अपन लोग ने प्रीमियम वही रखा है ना, पांच का पांच ही चल रहा है, भले ही मेरा मार्केट प्राइस ऊपर जाए नीचे जाए, मेरा प्रीमियम उतना ही चल रहा है। सो इसके लिए उस हिसाब से तेरे को खाली तेरा थोड़ा सा लॉजिक को ट्वीक करना है, बाकी तो प्रीमियम ही चेंज होने वाला है रियल लाइफ में। तो मार्केट चेंज होगा तो अपना तो भाई डेरिवेटिव डिपेंडेंट ही पूरा प्रीमियम पे है ना, अपन तो प्रीमियम को ही बाय और सेल कर रहे हैं, बट ये थियोरेटिकली तो प्रीमियम मैं चेंज नहीं करवा पा रहा हूं ना, जो मेरा इधर क्वेश्चन है, तो इसके लिए इस हिसाब से इसको थियोरेटिकली जब क्वेश्चन को सॉल्व करते हो तो आप ऐसे सॉल्व करते हो, वैसा है। दैट्स द रीजन प्रैक्टिकल आपको बताना जरूरी था। और बिकॉज ये लोगों का है ना कनेक्ट नहीं हो पाता, तो या तो लोग रट्टा मार लेते हैं या फिर, अ, छोड़ो, छोड़ लेते हैं, देखा जाएगा, ऐसे कर लेते हैं। Market price could be 95, could be 100, could be 105, 110, 115, 120. Because मेरा यहाँ पे अरविंद जी, बिकॉज मेरा यहाँ पे प्रीमियम अभी फ्रीज्ड है, ठीक है, प्रीमियम मेरा फ्रीज्ड है, किस पे? पांच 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 पांच, दैट्स द रीजन। अब आप मुझे बताओ, एक्शन बाय होल्डर, होल्डर ने क्या एक्शन लिया है फर्स्ट केस में? कैन आई से उसने नो एक्शन लिया है? फर्स्ट सेकंड थर्ड केस में उसने नो एक्शन लिया है। सो ये हो गया लैप्स, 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 क्योंकि उसने नो एक्शन लिया है, क्योंकि उसने नो एक्शन लिया है। बट अब ये वाले केस में उसने एक्शन लिया है, क्या वो एक्सरसाइज कर रहा है? ये वाले केस में वो क्या कर रहा है? एक्सरसाइज कर रहा है। अब अगर हाँ, ये फर्स्ट तीन केस में राइटर का फायदा हो गया, क्योंकि मार्केट अपन को लगा था बढ़ेगा, बट बढ़ा नहीं। फर्स्ट तीन केस में मार्केट बढ़ा ही नहीं, अपने को लगा था वैसा, and that created the whole problem. अब देखो फोर्थ केस में एक्सरसाइज किया मैंने, फिफ्थ केस में भी एक्सरसाइज किया, सिक्स केस में भी एक्सरसाइज किया। अब ये भाई साहब को लॉस होते जाए। सो आओ देखते हैं कैसे। करेक्ट। सो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे आ जाओ, देखो इधर एक्सरसाइज जब मैं कर रहा हूं, फोर्थ केस में मैं एक्सरसाइज कर रहा हूं, फोर्थ केस में जब मैं एक्सरसाइज कर रहा हूं तो क्या हो रहा है, उसको गेन हो रहा है ना, मेरे होल्डर को गेन हो रहा है, तो इसका उतना माइनस हो जाएगा। समझे क्या? सो यहाँ पे उसको पे करना पड़ेगा पांच रुपया, उसको पहले मिला पांच, अब यहाँ पे 105 का एक्सरसाइज प्राइस है उसका, 110 मार्केट का प्राइस हो गया है, तो इसको पे करना पड़ेगा पांच। नेट पे ऑफ कितना हो जाएगा उसका, जीरो। नेट पे ऑफ कितना हो जाएगा, जीरो। वही है गेम। अब यहां पे उसको डिफरेंस दस रुपया पे करना पड़ेगा, नेट पे ऑफ हो जाएगा उसके लिए minus five, minus ten, first three cases में फाइव फाइव फाइव। समझ गए? ए समझ गए? सो यहां पे पांच पांच पांच, zero minus five minus ten. अगर मेरे को इसका टेबल बनाना है तो मैं कैसे बनाऊंगा? अगर मेरे को ये कॉल राइटर का टेबल बनाना है तो मैं कैसे बनाऊंगा? सेम लॉजिक्स तो सेम ही रहेगा। अभी भी मेरे को इधर लिखना 95 ही है, 100, 105, 110, 115, 120। ये मेरा मार्केट प्राइस 120 तक एकदम सही है, यही रहेगा, बोले तो यही रहेगा जी हाँ। बट अब देखते जाओ, अब इसका ये नेट पे ऑफ इधर लिखूंगा मैं, अब इधर नेट पे ऑफ लिखूंगा मैं, देखो इसका नेट पे ऑफ कितना है, से पांच पांच दस पंद्रह, या फिर इधर minus five minus ten minus fifteen. अब ये देखिए आइए, अब ये देखिए आइए, जब पांच, जब 95 था तो उसको पांच रुपए का प्रॉफिट मिला, जब 100 था तभी भी उसको पांच रुपए का प्रॉफिट मिला, जब 105 था तभी भी उसको पांच रुपए का प्रॉफिट मिला। ओके, बट अब उसको लॉस होते जा रहा है।
अब उसको लॉस होते जा रहा है, टक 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 टक, समझे क्या? अब ये लॉस अनलिमिटेड, उसका प्रॉफिट लिमिटेड, यहां पे loss limited, profit unlimited, hence proved through this graph. ए समझ गए? ये खाली आप लोगों को लॉजिकली समझाने के लिए था और कुछ भी नहीं। Graph basically. Got it everyone? गच्चा एवरीवन। अब एक होमवर्क क्वेश्चन दे रहा हूं, अब एक होमवर्क क्वेश्चन दे रहा हूं। क्या बात है, सब लोग डन डन डन। जैसे जैसे अपना, अ, चैप्टर बोलते हैं ना, टाइम आगे जाता है, ये लोग का speed of accepting things, speed of understanding एक अलग ही लेवल का हो जाता है यार। सही है। अब आप लोग को एक होमवर्क क्वेश्चन दे रहा हूं, जी हाँ, दिल थाम के बैठिए भाइयों और बहनों, होमवर्क दे रहा हूं मैं, प्लीज होमवर्क को सॉल्व करके मुझे सेंड कीजिएगा। होमवर्क नहीं करोगे इसमें तेरा घाटा, मेरे पिताजी का कुछ नहीं जाता। प्लीज होमवर्क करके आइएगा। होमवर्क का क्वेश्चन दे रहा हूं। अरे यार एक second. Why will someone be a call writer? Good question. I was waiting for this question from long. कोई तो पूछो, कोई तो पूछो कि यार उसका तो बेचारे का लॉस अनलिमिटेड है, प्रॉफिट लिमिटेड है, तो कौन बनना चाहेगा कॉल राइटर यार? Finally Janvi ji, thank you so much, आपने ये क्वेश्चन पूछा। Because he is a contrarian. वो क्या बोलता है कि मेजॉरिटी ऑफ द पब्लिक जो ऑप्शंस लेता है ना, वो लोग का मार्केट के साथ जो कोरिलेशन है वो उल्टा ही बैठता है, and they make a loss. चलो ये मैं लिख देता हूं होमवर्क क्वेश्चन। हाँ, होमवर्क का क्वेश्चन तो ये तो सर आपने सेम उठाया, नहीं रुको, करंट मार्केट प्राइस को अपन कर देते हैं थर्टी, प्रीमियम पांच ही रहने देते हैं, एक्सरसाइज प्राइस अपन कर देते हैं थर्टी थ्री, ये अपन कर देते हैं 25 टू 50, रेंज 5 का ही रहने देते हैं, ठीक है। चलो अब रिक्वायर्ड पार्ट ज्यों का त्यों, रिक्वायर्ड पार्ट ज्यों का त्यों। बस इधर लिखना है अपने को what is the pay off for call के जगह put option holder, for put holder, for option writer pay off for put writer. ये है आपका homework in buying a put option, ये है आपका होमवर्क। जी हाँ, अब मुझे जानवी ने पूछा कि क्यों होता है सर, क्यों कोई कॉल राइटर बनता है? Because call writer feels that, and ये मार्केट ने बताया भी है, 70% ऑफ द टाइम्स जो call option put option buy करता है, 70% of the times the premium is zero and it is lapsed. Premium become zero and it lapses. In fact मेरे साथ जो एडुकेटेड है, जिसको नॉलेज है मार्केट का, उसके साथ भी कितनी बार प्रीमियम जीरो हो गया है, तो बाकी लोगों की तो आप क्या ही बात करोगे, क्योंकि आप ध्यान नहीं दे पाते हो, और वो ध्यान नहीं दे पाओगे ना, मार्केट तहलका मचा देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। मैंने बोला भी था फोकस, जब भी मैंने फोकस छोड़ा है मार्केट ने मुझे तोड़ा है, वैसा है। क्या बोला? जब भी मैंने फोकस छोड़ा है मार्केट ने मुझे तोड़ा है। पर तुम्हारे को एटीट्यूड रखना है एग्जाम में, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। Then why not just buy a put? क्यों भाई, जरूरी थोड़ी है कि मार्केट गिरने ही वाला है, मार्केट ऊपर चले गया तो तूने बाय किया पुट और मार्केट ऊपर गया तो तू क्या करेगी? ऐसा कौन बोला कि मार्केट गिरने ही वाला है? मैंने बोला मार्केट जो तूने सोचा वैसा नहीं करेगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि मार्केट गिरा है, मार्केट तोड़ा है मतलब कुछ भी हो सकता है भाई। मैंने पुट सोचा और मार्केट ऊपर चले गया, तो हुआ है कितनी बार ऐसा। कोरोना के टाइम पे हुआ था, मेरे को लगा था मार्केट टूटेगा टूटेगा, इतना नहीं टूटा मार्केट कोरोना के टाइम पे। इनफैक्ट IT stocks ऊपर चले गया। तो निफ्टी का मैंने को लगा था चल भाई कोरोना आ गया है, अभी तो मार्केट टूटना ही है, तहलका मच जाएगा, सब बर्बाद हो जाएँगे, तो निफ्टी तो अभी नेगेटिव आ जाएगा। मैंने पुट ऑप्शन लिया, बट मैं भूल गया कि ये टाइम पे, कोरोना के टाइम पे IT stocks तो बूम पे आ गए, तो IT stocks पूरे निफ्टी को पॉजिटिव पे खींच लिया। I was screwed up. ले मेरा एग्जांपल दे दिया तेरे को मैंने, स्क्रूड अप, लाखों में खोया है मैंने वो टाइम पे, क्या बताऊँ यार। Why? Because I did not study the market appropriately. अभी बस एक छोटा सा अजम्पशन ले लिया, अरे निफ-, ये कोरोना है, मार्केट डाउन, निफ्टी डाउन, खत्म, पूरा तहलका, देश खत्म, दुनिया खत्म, इतना इजीली वो कर लिया। अरे बट उस भाई कोरोना की वजह से IT companies का तो बूम आ गया, जूम जैसी कंपनीज तो इतनी चल गई, उसका क्या, वो तो फैक्टर ही नहीं किया अपन ने। That is where things goofed up. कितनी सारी कंपनीज ने अपना बिजनेस मॉडल शिफ्ट कर दिया। क्या आपको पता है जॉकी, जॉकी जी हाँ, जो अंडरगारमेंट्स बनाता है, Jockey is a brand, is a international brand. That Jockey brand का जो प्रोडक्शन है is done by Page Industries in India, and that Page Industries started manufacturing mask. भाई उनके पास कपड़ा तो था ही अंडरगारमेंट्स बनाने का, तो कपड़ा तो था उनके पास, तो उन्होंने उससे प्रोडक्शन शिफ्ट कर दिया मास्क के ऊपर। अब मास्क का स्केल तो बढ़ गया ना, तो Page Industries earn. So just एक एग्जांपल दे रहा हूं। तो वैसे इंडस्ट्रीज ने अपना चेंज करके कमाया। जो डीमार्ट था, डीमार्ट के उधर तो लाइन बढ़ गया और भी, डीमार्ट पे तो और लोग खरीदना चालू कर दिया, तो डीमार्ट का तो प्राइस बढ़ गया, शेयर बढ़ गया। सो निफ्टी में डीमार्ट भी है, निफ्टी में इंफोसिस भी है, बैंक्स चालू था कोरोना में, निफ्टी में बैंक्स भी है, तो ये लोग सब लोग तो जा रहे थे बराबर। वो सब स्टडी किया ही नहीं सर ने। सर ने बस बोला करो ना करो ना करो, चलो नेगेटिव पुट ले लिया, क्या हुआ फिर? तो that's how the market works. आपको इनडेप्थ स्टडी करना पड़ता है बॉस, हर एक चीज का एस्पेक्ट देखना पड़ता है बॉस, फिर होता है। I didn't do it, I gave you honest thing and I lost it. ध्यान रखा नेक्स्ट टाइम से। You win some, देखो एक चीज याद रखना लाइफ में, you win some you lose some, कोई भी चीज हो, you will always, you will win some, you will lose some. जो चीज विन सम, जो जहाँ पे जीते हो बी हैप्पी, जहाँ पे हारे हो एक्सपीरियंस लेके आगे बढ़ो, ज्यादा उसके पीछे रो मत, रोके कोई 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 कुछ नहीं होने वाला। एंड ये चीज हमेशा याद रखना, you will always win some, you will always lose some. ये प्रकृति का नियम है। तो जो विन सम है खुश रहो उसमें, और जो लूज सम है एक्सपीरियंस लेके आगे बढ़ो यार। हटा सावन की घटा।
डन। हाँ, ये कॉल राइटर्स होते कौन है? इंडिया का one of the famous call writer is mister Manish Dewan. आपको बनना है आप भी बन सकते हो। कई बार फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बनते हैं जिनका कॉन्ट्रेरियन व्यू होता है वो बनते हैं कॉल राइटर्स। पीडीएफ कौन सी, इसकी पीडीएफ चाहिए? हाँ मिल जाएगी, मिल जाएगी, अभी मिल जाएगी। चलो आई थिंक आज का सेशन एंड करते हैं। अ, विशाल, चलो ट्राई करता हूँ विशाल, मैं कल इसके ऊपर थोड़ा और डिटेल में करने का, अभी तो टाइम अपने पास है नहीं, but we will, we will do it for sure. Yes, ये पीडीएफ मैं तुम लोग को आज दे दूँगा, प्लीज थोड़ा सा इसको और स्टडी करना, मैं अभी कर दूँगा इसको upload on the spot, please इसको स्टडी करना, कल लेक्चर में आओगे स्टडी करके आना ही। डन आरती, होमवर्क टू, अ, अरे प्रवीण त्रिपाठी, अ, भाई मेरे अभी मैं इसको अपलोड कर रहा हूँ ना प्रवीण, उधर से डाउनलोड करके कॉपी कर लेना ना राजा, क्यों टेंशन ले रहा है। अरे कल वाला लेक्चर तो वैसे भी यूट्यूब पे मैंने डाल दिया आरती, क्या तू भी टेंशन ले रही है। चलो bye bye, time for me to से hasta la vista. हाँ लिखो ना, मैंने किधर मना किया। सौम्या तू आज आई नहीं ना, चीटर, धोखा दे दिया ना तूने मेरे को। चलो राम राम अरविंद भाई। हाँ आज वाला भी मोस्टली डालूँगा मैं यूट्यूब पे, don't worry. Bye for ई। कल, कल, कल लेक्चर ही नहीं हुआ प्रवीण, क्या तू भी यार, कल लेक्चर ही क्या हुआ। चलो बाय बाय। सौम्या कहाँ थी तू, बाय क्या बोल रही है, बाय बोलने के लिए आई है खाली तू। ओके, ऐसे बीच में से कभी आए तो मुझे एक बार खाली हाय बोल दिया कर, ताकि मुझे पता रहे कब कौन आया है। Uh, yes Fareen, will do it shortly. Okay no problem.
चलो भाई, वो सब टाइमिंग वाइमिंग का तुम लोग का कंसर्न नहीं है। तो चंदन, फरी, सैफ और भी जो भी टाइमिंग के लिए कुछ बोल रहा है, आप प्लीज अपने थॉट्स अपने पास रखिए। मुझे जब लेना है, जितना टाइम लेना है मैं उतना ही टाइम लूंगा, जब चालू करना है मैं तभी चालू करूंगा। So your thoughts are uninvited. Thank you so much. ठीक है कीर्तिमान, तू भी नहीं आया ना, धोखा दिया ना तू भी, ऐसा ना दोस्त। तेरा आज हम लोग ने नाम भी लिया था बीच में। कैसे, how are they your witnesses? चलो guys, time for me to say hasta la vista. Kirtiman ji please time पे उठ के आइए। चलो I hope ये सबको समझ में आ गया होगा। टेक केयर, बाय बाय। कल और एडवांस लेवल की चीजें करेंगे। Thank you. बाकी ये मैं अपलोड कर रहा हूं, तो नोट से तुम लोग सब चीजें डाउनलोड कर लेना, हो जाएगा सब काम। ठीक है, चलो बाय।
Bye bye.